किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। अब कुछ दिनों में बारिश शुरू हो जाएगी और उसके साथ ही सोयाबीन की बुआई भी शुरू हो जाएगी। तो इस वीडियो में हम सोयाबीन की बुआई के बारे में बात करने वाले हैं कि हमें सोयाबीन की बुआई से पहले कौन-कौन से ज़रूरी काम करना चाहिए, सोयाबीन की बुआई किस प्रकार से करें, लाइन से लाइन की दूरी कितनी रखें, बीज को कितनी गहराई में डालें, एक एकड़ में कितना बीज डालना चाहिए और बुआई करते समय हमें कौन-कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए जिससे सोयाबीन का बीज अच्छी तरीके से अंकुरित हो और सोयाबीन की ज़्यादा से ज़्यादा पैदावार हमें मिल सके। किसान भाइयों, पिछले दो तीन सालों से सोयाबीन का उत्पादन बहुत कम निकल रहा है और कुछ क्षेत्रों में स्थिति ऐसी है कि Soyabean ki kheti से किसानों को नुकसान हो रहा है। तो इसके पीछे कहीं ना कहीं हम खुद जिम्मेदार हैं, क्योंकि अगर हम सोयाबीन का अच्छा उत्पादन प्राप्त करना चाहते हैं, पैदावार को बढ़ाना चाहते हैं, तो हमें हमारे खेती करने के तरीके में बदलाव लाने की ज़रूरत है। बदलाव इस प्रकार से लाना है कि सोयाबीन में अच्छे तरीके से देखरेख करना है, जिस समय पर उसको जिस खाद जिस दवा की आवश्यकता है उनका प्रयोग हमें करना है। उदाहरण के तौर पर बताऊं तो पिछले साल स्टेम फ्लाई के कारण सोयाबीन पूरी तरीके से ख़राब हो चुका था। तो स्टेम फ्लाई की जो मक्खी होती है वह सोयाबीन 30 दिनों के आसपास का होता है तब उसमें अंडा छोड़ती है। तो अगर हम 30 दिनों के आसपास जब सोयाबीन था उसमें हम कीटनाशक का स्प्रे कर देते तो स्टेम फ्लाई से इतना ज़्यादा नुकसान नहीं होता। तो इसीलिए इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बुआई से पहले हमें कौन-कौन से काम करना चाहिए, बुआई करते समय कौन-कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए जिससे सोयाबीन में किसी भी प्रकार का कोई खतरा ना बने और हमारी सोयाबीन अच्छी तरीके से ग्रोथ करे और पैदावार ज़्यादा निकले। अगर बुआई से पहले हमें कौन-कौन से ज़रूरी काम करना चाहिए इनके बारे में सबसे पहले बात करें तो सबसे पहला काम आपको यही करना है कि आप जो भी वैरायटी लगाना चाहते हैं उस वैरायटी का जो बीज है उस बीजों को अंकुरित करके ज़रूर देखें। इसके बारे में हमने एक स्पेशल वीडियो बनाए हैं, तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या ऊपर आई बटन में उस वीडियो का लिंक मिलेगा, तो उस लिंक पर क्लिक करके आप सोयाबीन के बीजों को अंकुरण परीक्षण किस प्रकार से करें उसके बारे में स्पेशल वीडियो देख सकते हैं। बीजों का अंकुरण परीक्षण करके उसकी बुआई करने से यह फ़ायदा होगा कि आपको पहले से ही पता चल जाएगा कि आपके जो वैरायटी है उसकी अंकुरण क्षमता कितनी प्रतिशत है। फिर आप उसी प्रकार से एक एकड़ में सोयाबीन का बीज डालें जिससे आपका सोयाबीन ना ज़्यादा गहरा हो, ना ज़्यादा मतलब ना पौधे ज़्यादा पास पास आए, ना पौधे ज़्यादा दूर दूर हो। उसके अलावा किसान भाइयों, सोयाबीन की बुआई से पहले उसको उसके जो बीज होते हैं उनको कीटनाशक और फंगिसाइड से उपचारित करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फंगिसाइड से तो बहुत सारे किसान भाई करते हैं लेकिन कीटनाशक से नहीं करते हैं। तो कीटनाशक से उपचारित करने का फ़ायदा यह होगा कि सोयाबीन की जो शुरुआती अवस्था होती है उसमें सोयाबीन का बीज किसी भी प्रकार से खराब नहीं होगा, सोयाबीन की अंकुरण क्षमता बढ़ेगी और सोयाबीन का पौधा अच्छे तरीके से ग्रोथ करेगा। आप फंगीसाइड के रूप में तो बीएसएफ कंपनी की जेलोरा का प्रयोग कर सकते हैं। जेलोरा की मात्रा आपको एक किलोग्राम में दो एम एल रखनी है। उसके अलावा आप कीटनाशक के रूप में बायर कंपनी की गाउचो कीटनाशक या फिर यूपीएल कंपनी की रेनो कीटनाशक या फिर इमिडाक्लोप्रिड सत्रह पॉइंट आठ एस एल का प्रयोग भी कर सकते हैं। किसान भाइयों, बात करते हैं बुआई के बारे में। तो बुआई आपको सीड ड्रिल से ही करना है, क्योंकि आज भी कुछ किसान ऐसे हैं जो हाथों से छिटक कर सोयाबीन की बुआई कर देते हैं। इस प्रकार से अगर आप बुआई करते हैं तो आपका सोयाबीन अच्छे तरीके से ग्रोथ नहीं करेगा, आपका सोयाबीन उसमें से आधा ही उगेगा और आपको इसमें भारी नुकसान हो सकता है। तो बुआई आपको करनी है सीड ड्रिल से। उसके अलावा लाइन से लाइन की दूरी की बात कर लेते हैं तो हमारे क्षेत्र में हम 16 इंच की दूरी रखते हैं, जिससे क्या होता है कि हम कुल पे आसानी से चला सकते हैं और उससे फ़ायदा यह होगा कि सोयाबीन में खरपतवार के लिए आपको कोई दवा का स्प्रे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप कुल पे चलाकर खरपतवार को कंट्रोल कर सकते हैं। तो लाइन से लाइन की दूरी आप 16 इंच या कुछ किसान 14 इंच भी रखते हैं, तो आप इन दोनों में से किसी भी एक सेटिंग में सोयाबीन की बुआई कर सकते हैं। उसके अलावा ज़मीन में कितनी गहराई में डालना है उसके बारे में बात करें तो पहले तो पहली बात तो यह है कि आपके खेत में पर्याप्त नमी होना चाहिए। अच्छे तरीके से नमी मौजूद हो तभी आप सोयाबीन की बुआई करें, नहीं तो सोयाबीन का बीज फेल होने का चांस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है। उसके अलावा सोयाबीन को आपको इतना गहरा डालना है कि सोयाबीन का बीज ढक जाए। आपको ना ज़्यादा गहरा डालना है और ना ज़्यादा ऐसे भी बुआई नहीं करनी है कि बीज ऊपर ही पड़ा रह जाए। आपको दो से दो से तीन उंगल की मतलब जो गहराई होती है उसमें ही सोयाबीन की बुआई करना है। आपको बुआई करते समय ध्यान रखना है कि मतलब नमी अच्छी तरीके से होना चाहिए। उसके अलावा बीज उपचार करें, बीजों का अंकुरण परीक्षण करें और किसान भाइयों, बुआई के समय आपको एमओपी खाद का प्रयोग करना चाहिए। एमओपी खाद का प्रयोग आपको सीड ड्रिल के आगे आगे हाथों से छिटक कर करना चाहिए, जिससे पौधे को फास्फोरस और सल्फर तो एसएसपी के माध्यम से पहले से ही मिल जाएगी, एमओपी डाल देना। उसके साथ सोयाबीन जैसे ही उगता है उसमें थोड़ी सी मात्रा में यूरिया आप डाल दें। तो किसान भाइयों, यह थी सोयाबीन की बुआई से संबंधित जानकारी। आपको ये वीडियो कैसा लगा इसके बारे में कमेंट करके ज़रूर बताइए। हम आने वाले समय में सोयाबीन की लाइव बुआई करेंगे, उसका वीडियो भी आपको दिखाएंगे। उसके अलावा सोयाबीन की जो खेती है उससे जुड़े हुए सभी महत्वपूर्ण टॉपिक पर आपको समय समय पर वीडियो मिलते रहेंगे। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।